हेलो फ्रेंड, आज हम आपके लिए इतनी यम्मी सा besan ki recipe लाए हैं जिसे खा के आपको आज मज़ा ही आ जाएगा। तो आप देख सकते हैं कितनी अच्छी टेक्सचर है इसकी और ग्रीन चटनी के साथ तो बहुत ही टेस्टी लगेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे हमने ले लिया है एक कटोरी बेसन। तो बेसन को सबसे पहले मैंने चाल कर देख लिया है कि अगर इसमें कोई कीड़े वगैरह हो तो वो निकल जाए। ये हमारे फ्रेश बेसन है। तो मैंने यहाँ पे एक टमाटर लिया है, एक गाजर, हरी मिर्च, आलू जिसे मैंने कद्दूकस कर लिया है, ये एक आलू है। और यहाँ पे हमने प्याज लिया है। तो ये छोटे हुए साइज के एक प्याज है और धनिया की पत्ते। तो चलिए अब हम चलते हैं इसे बनाने के प्रोसेस में। तो सबसे पहले तो गैस को ऑन करके यहाँ पे मैंने पैन को गर्म होने के लिए, तो देखिए जैसे ही पैन गर्म हो जाएंगे इसमें डालेंगे एक कलछल भरकर ऑयल, आधी चम्मच जीरा। और जीरा जैसे ही क्रैक हो जाएंगे हमने जो सब्जियां काट के रखे थे सारे सब्जियों को एक एक करके इसमें डाल देंगे। तो सबसे पहले हरी मिर्च को डालेंगे, गाजर, गाजर को भी हमने कद्दूकस कर लिया है, आलू, प्याज और टमाटर। अब इन सभी को साथ में भून लेंगे। तो एक मिनट के लिए मैं यहाँ पे इसे भून ली हूँ। अब मैं यहाँ पे हल्दी डाल रही हूँ, आधी चम्मच लाल मिर्च, लाल मिर्च आप अपने हिसाब से डाल लीजिएगा, आधी चम्मच गरम मसाला। अब हम इन्हें एकदम स्लो, देख सकते हैं कितने लो फ्लेम पर हम इसे इसे पकाएंगे। तो गैस के फ्लेम को एकदम लो कर दिया है और इसे ढक के दो से तीन मिनट पका लेंगे। तो आइए फ्रेंड, दो से तीन मिनट हो चुके हैं, आप देख सकते हैं। अब मैं इसमें डाल दूंगी स्वाद अनुसार नमक। अब नमक डालने के बाद बिल्कुल एक मिनट के लिए इसे पका देंगे। तो सब्जियां हमारे बारीक बारीक कट हुए थे इसलिए ये अच्छी तरीके से पक चुके हैं। तो सारे सब्जियों को अब एक प्लेट में निकाल लेते हैं। यहाँ पे हमने जो बेसन की कटोरी रखी हुई थी उसे एक बाउल में निकाल लेते हैं और जो ये चिपका हुआ है उसे धोकर डाल देंगे। यहाँ पे हमने दो बड़े चम्मच मैदा लिया है, आप इसके जगह पर चावल के आटा या कॉर्नफ्लोर भी डाल सकते हैं। और यहाँ मैंने आधी चम्मच अजवाइन लिया है, इसे हम मैश करके डालेंगे। मैश करने से इसकी जो खुशबू है वो बहुत अच्छी आती है। यहाँ हमने लिया एक चुटकी हल्दी, धनिया के पत्ते और यहाँ पे हमने लिया है दो चम्मच फ्रेश दही। अब डालेंगे स्वाद अनुसार नमक।
अब पानी लेंगे और यहाँ पे हमने सभी मिक्स, सभी को मिक्स कर लिया है। अब पानी डाल के थोड़े थोड़े से पानी डालेंगे और इसका अच्छा सा एक घोल बना लेंगे। तो देखिए फ्रेंड, यहाँ पे हम थोड़े थोड़े पानी डाल के इसका घोल बना रहे हैं। अब यहाँ पे जो सब्जी हम बना के रखे हुए थे उसे भी इसमें डाल देंगे और पानी डाल के इसको मिला लेंगे। तो लीजिए बनके तैयार है हमारे बैटर। अब चलिए चलते हैं इसे बनाने के प्रोसेस में। तो आज हम आपको अप्पम पैन में बैठा बनाने बताएंगे और हाँ, जिसके पास अप्पम पैन नहीं है उसके लिए भी आज हम एक तरीका लाए हैं जिससे यह recipe बहुत ही टेस्टी बनेंगे। तो अप्पम पैन में सबसे पहले मैंने यहाँ पे आधी आधी चम्मच ऑयल डाल दिया है, सफ़ेद तिल डाल दिया है। फ्रेंड, आप सभी को पता है कि सफ़ेद तिल कितने उछल कूद करते हैं, तो जब हम सफ़ेद तिल डालेंगे तो सावधानी से डालेंगे। अब यहाँ पर इस बैटर को सारे खांचे में भर देंगे। तो लीजिए यहाँ पे खांचे में भर। तो फ्रेंड, यहाँ पे हमने लोहे की तवे पे आज आपको बताएंगे। तो सबके घर इजीली नॉन स्टिक तवे नहीं होते हैं, लोहे के भी तवे होते हैं। तो आपको मैं इसी में डायरेक्टली बताती हूँ। तो देखिए इस पे भी तेल की ग्रीसिंग कर लेंगे और सफ़ेद तिल को इस तरीके से छिड़क देंगे। तो सफ़ेद तिल ऑप्शनल है, आप चाहे तो डालें, सर्दियों के दिन में डालें, ये बहुत अच्छे रहते हैं सेहत के लिए। तो देखिए यहाँ पे जो बैटर को बना के रखे थे इस तरीके से कलछल की हेल्प से फैला देंगे और ज़्यादा पतले नहीं करेंगे, थोड़े मोटे ही फैलाएंगे। देखिए इस तरीके से, और इसे भी ढककर एक मिनट के लिए पकने देंगे। तब तक अपने अप्पम पैन वाले recipe को चेक कर लेते हैं। तो देखिए इसे हम टर्न कर लेते हैं। तो देख सकते हैं आप कितने यमी सा बन के तैयार है नाश्ता, है ना यमी सा, मज़ा आ जाएगा। आप इसे जब खाओगे ना, आप इसे शाम के टाइम चाय में या सुबह के टाइम खाएंगे ना, तो बहुत यमी सा ये नाश्ता बन के तैयार हो। तो देख सकते हैं आप, मैं सारे को पलट लेती हूँ। फ्रेंड, यहाँ पे हमने सभी को पलट लिया है। अब दूसरी साइड से भी आधे सेकेंड के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे। तब तक हम अपने तवे वाले भी चेक कर लेते हैं। तो देख सकते हैं फ्रेंड, तवे वाले ऊपर से ड्राई हो चुके हैं। अब इन्हें स्पैचुला की हेल्प से बहुत इजीली ही निकल जाते हैं। आप देखिए, अब इसे भी टर्न कर देंगे और आधे मिनट के लिए दूसरे साइड से भी इसे सिकने देंगे।
तो देख सकते हैं फ्रेंड, हमारे अप्पम जो बनके पूरे अच्छे तरीके से तैयार हैं। अब हम इन्हें प्लेट में निकाल लेते हैं। तो मैं आपको टर्न करके दिखा रही हूँ कि दूसरी साइड से भी देखिए कितने अच्छे से करारे करारे बन के तैयार हैं। हमने यहाँ पे कोई भी सोडा या इनो सॉल्ट नहीं डाला है। यह recipe ऐसे ही बहुत ही टेस्टी बन। तो अब हम इन्हें एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो लीजिए बनके तैयार है कितने टेस्टी टेस्टी नाश्ता। देख सकते हैं फ्रेंड, आपको दिखने में कितने अच्छे लग रहे हैं, एकदम बिल्कुल जालीदार है। यहाँ पे हमने धनिए के पत्ते की चटनी भी बना के रखी है। आप चाहे तो टमाटो सॉस के साथ भी इसे खा सकते हैं। अब हम आपको एक कट करके दिखाते हैं कि आप, आपको अगर लगता होगा कि अंदर से कच्चे हैं तो मैं आपको अभी कट करके भी दिखा देती हूँ। तो देख रहे हैं, वाह, बहुत टेस्टी लगते हैं फ्रेंड। आप एक बार मेरे कहने पर ज़रूर से बनाइएगा। और ये अप्पम पैन वाला भी मैं आपको दिखाती हूँ। वाह, इसकी टेक्सचर देख रहे हैं, बहुत टेस्टी है फ्रेंड। आप देख सकते हैं उंगलियों में बिल्कुल भी ये नहीं लग रहे हैं, बिल्कुल नहीं चिपक रहे, यानी अंदर से ये बिल्कुल पक चुके हैं। तो कैसी लगी आपको मेरी recipe मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, लाइक करिएगा। Bye bye.